आज की इसी वीडियो में जानेंगे कि Instagram पर मेल आईडी को कैसे डिलिट कर सकते हैं क्या दोस्तु आपने भी Instagram पर अकाउंट बनाया होगा तब आपने Instagram पर कोई मेल आईडी या मोबाल एमबर एड की होंगे उसको डिलिट करना चाहते हो तो किस परकार कर सकते हैं हम आज की इसी वीडियो में जानेंगे तो दोस्तों आप इसी वीडियो को सरु से लेके end तक देख लेना मैं आपको step by step समझाऊंगा तो आपको भी समझ में आ जाएगा और आप भी इस्टाग्राम पर mail id को delete करना चाहते हो या उसको remove करना चाहते हो तो भी सीख जाओगे तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले अभी तिक आपने इस चैनल को subscribe कर देना और आपको pass million गंटी दिखाए देरी उस गंटी को all पर प्रेस कर देना उसका बत गळेज आप Instagram को open कर लेना जैसे दोस्तों आप Instagram को open करोगे तो दोस्तों आपको इस परकार का इंट्रेच दिखाई देरा उसका बत गळेज अपनी profile पर आपको tape कर लेना जैसे दोस्तों आप अपनी प्रोफाल पे टेप करो गे तो फैस आपको आपको कोनेम कोनेक 3.00 का आइकन दीख करे दरा उस पर आपको कलिक कर लेना उसका बट गयज आपको आपको अपर अपर सेटिंग एन्ड प्रेविसी पर कलिक कर लेना जैसे कलिक करोगे तो फैस आपको इस परकार का इंटरपेस देखने को मिल जाएगा उसका बद गाईज आपको आपको अपर अकाउंट सेंटर पर आपको कलिक कलेना उसका बद गाईज आपको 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 निचे इंटरपेस कलेना तो दोस्तु आपको आपको दिखाए ज़रा परस्टनल डीटेल उस पर आपको कलिक करोगे तो फैस आपने मेल आईडी या मोबाल लंबर डाला होगा तो गाइस आपको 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 दिखाए दे रहें दोस्तु आपको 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 दिखाए ज़रा मेरे मेल आईडी को एड किया था तो मेल आईडी दिखाए देरी मैं इस मेल आईडी को डिलिट करना चाहता हूँ या मोबाल लंबर को डिलिट करना चाहता हूँ तो गाइस उस पर आपको कलिक कर लेना जैसे कलिक करोगे तो आपको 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 हो जाएगी हाल फिनल में अभी मैं mail id एड्रेस डिलीट नहीं करना चाहता हूँ और दोस्तों आप mail id को डिलीट करना चाहते हो तो इस पे कलिक कर लेना आप में इस्टाग्राम में mail id होगी वो डिलीट हो जाएगी तो फाइनली गाइज ये वीडियो आपको useful लगी तो वीड से वीडियो कैसे लगी वीडियो के निचे कमेंट करके जरूर बताना और दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सास्काइबर जरूर कर देना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद